दिल्ली की पटियाला हाउस कोर्ट के अतिरिक्त सत्र न्यायाधीश ajaypandey ने उन्नीस सौ चौरासी के सिख विरोधी दंगों में पहली बार मौत की सज़ा सुनाई है। ajaypandey ने मामले में दो लोगों की हत्या के दोषी yashpalsingh को मंगलवार को फांसी की सज़ा और सह दोषी nareshsherawat को उम्र कैद की सज़ा सुनाई। साथ ही साथ दोनों दोषियों पर पैंतीस लाख का जुर्माना भी लगाया गया है। अदालत ने चौदह नवंबर को सिंह और सहरावत को उन्नीस सौ चौरासी में दिल्ली में सिख विरोधी दंगों के दौरान दो लोगों की हत्या करने का दोषी पाया था। यशपाल और नरेश को दंगों के दौरान दक्षिण दिल्ली के mahipalpur में हरदेव सिंह और अवतार सिंह की हत्या का दोषी ठहराया था। यह मामला हरदेव सिंह के भाई संतोख सिंह की ओर से दर्ज कराया गया था। अकाली दल के नेता मनजिंदर सिंह ने कहा, हम निर्णय से संतुष्ट हैं, किंतु हम लड़ाई जारी रखेंगे और एक आरोपी की सुनाई गई आजीवन कारावास की सजा को चुनौती देंगे। हम यह सुनिश्चित करेंगे उसे भी उसके अपराधों के लिए फांसी मिले। दिल्ली सिख गुरुद्वारा प्रबंधक समिति के प्रमुख एवं अकाली दल के नेता मनजीत सिंह ने कहा कि निर्णय अन्य पीड़ितों को सामने लाने के लिए प्रोत्साहित करेगा। भाजपा के राष्ट्रीय सचिव सरदार आर पी सिंह ने निर्णय का स्वागत किया। उन्होंने सर्वोच्च न्यायालय से अनुरोध किया कि दिल्ली एवं अन्य राज्यों में उन्नीस सौ चौरासी के सिख विरोधी दंगों की जांच की निगरानी के लिए गठित विशेष जांच दल के तीसरे सदस्य का नाम तुरंत अधिसूचित किया जाए। Advocate lawyer H S Phoolka ने कहा कि यह बड़ा फैसला है और इससे सिख नेताओं में यह आस जगी है कि पीड़ितों को अन्य मामलों में न्याय मिलेगा।
The wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएं और अपनी राशि चुनें।